नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे बेरोजगारों के लिए खुशखबरी, REET नई शिक्षक भर्ती 2019 आज की ताज़ा खबर, बोर्ड सचिव मेघना चौधरी का बड़ा बयान। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाएं ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। एक लाख नए बीएड और बीएसटीसी डिग्रीधारियों को REET के आयोजन का इंतजार जयपुर। इस साल बीएड और बीएसटीसी डिग्री प्राप्त करने वाले एक लाख से अधिक अभ्यर्थी राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा REET के आयोजन का इंतजार कर रहे हैं। राज्य सरकार ने अभी इसको लेकर कोई तैयारी नहीं की है। सरकार ने अक्टूबर 2017 में REET के आयोजन की प्रक्रिया शुरू की थी और इसकी परीक्षा फरवरी 2018 में ली गई, लेकिन इसके बाद से ही REET का आयोजन नहीं हुआ। सरकार ने REET के आयोजन की जिम्मेदारी राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को दे रखी है। पिछले आठ साल में आरटेट और REET का आयोजन महज चार बार ही किया गया था। शिक्षक पात्रता के लिए आरटेट या REET का आयोजन हर साल किए जाने का प्रावधान है, लेकिन सरकार ने पिछले आठ सालों में केवल चार बार ही इसका आयोजन किया है। वर्ष 2011 और 12 में इसको आरटेट के नाम से किया गया था और फिर 2015-17 में इसका आयोजन REET के नाम से किया गया। शिक्षक पात्रता प्राप्त करने के लिए REET में 60 फीसदी अंक प्राप्त करना जरूरी होता है। ऐसे में 2017 में आयोजित हुई REET में बड़ी संख्या में ऐसे अभ्यर्थी थे जो शिक्षक पात्रता प्राप्त नहीं कर पाए थे, वे भी REET के आयोजन का इंतजार कर रहे हैं। एनसीईटी के अनुसार तृतीय श्रेणी शिक्षक लेवल फर्स्ट और टू बनने के लिए शिक्षक पात्रता जरूरी है। इनको है REET का इंतजार। इस साल उत्तीर्ण करने वाले करीब नब्बे हजार और बीएसटीसी कोर्स उत्तीर्ण करने वाले करीब तेरह हजार विद्यार्थियों को REET के आयोजन का इंतजार है, क्योंकि REET की पात्रता के बिना वे शिक्षक नहीं बन सकते। इसके अलावा उन अभ्यर्थियों को भी REET का इंतजार है जो अब तक शिक्षक पात्रता नहीं कर सके। वर्ष 2017 में REET परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थी जिन्हें 60 फीसदी से कम अंक प्राप्त किए थे, वे भी REET का इंतजार कर रहे हैं। REET को लेकर सरकार से जो भी दिशा निर्देश मिलेगा, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड उन निर्देशों की पालना करेगा। मेघना चौधरी, सचिव, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, अजमेर। तो दोस्तों 2017 के अंदर REET हुई थी, उसके बाद कोई REET का आयोजन नहीं किया गया। अब 2019 में इसका फिर से आयोजन होगा। जैसे ही माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को इसकी सूचना मिलती है तो उसके बाद तुरंत आवेदन शुरू कर दिए जाएंगे। दोस्तों आज की ये बहुत ही बड़ी खबर थी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी था। आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के वीडियो और प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।